तो बाबा लोग, एक महीने से चल रहा show House of the Dragon season 2 का एंड हो चुका है। मतलब ये वो वाला मोमेंट हो गया जैसे कोई लंबे समय से चल रहा अखंड पाठ है और वो खत्म हो गया बस देखते देखते। मतलब अपनी मोहब्बत 1 या 1.5 साल के लिए फिर से हमें छोड़कर अलविदा कहकर निकल चुके हैं, टीच करके जा चुकी है, क्योंकि इस पूरे सीजन में बहुत कुछ देखने को मिला है और जिस हिसाब की इसने एंडिंग करी है, गुस्सा तो बहुत आया लेकिन बहुत कुछ क्यूरियोसिटी जनरेट करके जा चुके हैं कि यार क्या क्या आखिर होने वाला है। क्योंकि जिसके लिए वेट कर रहे थे डांस ऑफ the dragons, मतलब ड्रैगन वॉर्स के लिए, वो फुल प्लॉट करके जा चुके हैं, मामला तैनात करके जा चुके हैं कि यस तुम्हें सीजन 3 में वॉर ही वॉर देखने को मिलेगी, जिसके लिए तुम पूरा तड़पे हो सीजन 2 में, वो चीज तुम्हें सीजन 3 में ही देखने को मिलेगी। तो अब बिना समय की गवाए हुए स्टार्ट करते हैं। आज फुल रिकैप करेंगे, रिव्यू करेंगे, जो भी कहो, आठों के आठों एपिसोड्स का रिव्यू करेंगे कि बाबा पूरे सीजन 2 में आखिर हुआ क्या है। तो फर्स्ट एपिसोड की शुरुआत होती है और यहाँ विंटरफेल से स्टार्ट किया जाता है, जो पूरे गेम ऑफ थ्रोन्स के जो यूनिवर्स था भाई वो पूरा मामला ताजा तरोताजा कर जाता है, जहां जकैरिस वलेरियन मदद की भीख मांगते हुए नजर आता है और क्वीन रनीरा अपने मरे बच्चे को यानी लुसेरिस वलेरियन, जो हमें सीजन 1 के एंडिंग पर देखने को मिला था, जो वेगार ने उसके बच्चे सहित उस अरैक्स ड्रैगन को ही खा गया था भाई, वो सैड मोमेंट देखने को मिलता है। और पूरा फर्स्ट एपिसोड भाई पूरा सैड में ही चलता है, सैडिस्टिक माहौल चलता है, हर तरफ बस आंसू बह रहे हैं, हर तरफ बस वो दुख सोरो यही नजर आ रहा है। तो वो पागलों की तरह घूमते हुए नजर भी आती है। लेकिन बाबा फर्स्ट एपिसोड सॉलिड स्टार्टर था इस सीजन का, जो बहुत प्रॉमिस करके गया कि बस अब वॉर देखने को मिलने ही मिलने वाली है। बस मुझे भी लग रहा था कि सेकंड तो नहीं, थर्ड या फोर्थ एपिसोड में हमें वॉर देखने को मिल ही जाएगी, ड्रैगन वॉर। लेकिन मेकर्स घुमाते रहे हमें और फर्स्ट एपिसोड ढेर सारा इमोशन फिर से देकर गया हमें। फर्स्ट टाइम वर्मिथोर का rider the bastard Hugh Hammer देखने को मिलता है। उधर ड्रैगन स्टोन पर डेमन रेनीज को कन्विंस करता है कि किंग्स लैंडिंग के ऊपर फ्लाई करते हैं, मतलब वहां चढ़ाई करते हैं ताकि वेगार और एमन को मार सकें। और जो ये असन फॉर अ सन वाली जो बातें चल रही है, क्योंकि एमन ने ये जो घिनौना काम किया है अपने वेगार से लुसेरिस वलेरियन को मारा, इसके लिए बहुतों का गुस्सा है। खैर रनीरा का ही गुस्सा नहीं है, डेमन को भी उसका गुस्सा है कि बस यही है जो साला अड़चन है और इस अड़चन को ही खत्म क्यों ना कर दिया। और बाय गॉड दोबारा से मैलीज और रेनीज को देखकर दिल खुश हो गया। अगर उस दिन रेनीज मान जाती तो शायद 8th episode तक आते आते इतने तामझाम की जरूरत नहीं पड़ती, वो जाते वेगार को मारते, क्योंकि कराक्सेस और मैलीज अगर ये दोनों की जोड़ी एक साथ मिल जाती तो वेगार की तो धज्जियां उड़ ही जानी थी। लेकिन डेमन बदले की आग में दरिंदगी ऐसी कर बैठता है कि एगोन के बेटे का सर धोखे से कटवा डालता है, जबकि वो चाहता नहीं है कि वो उसके बेटे का सर कटे, वो 2 साल का बच्चा। भाई गुस्सा मुझे भी बहुत आया था, लेकिन एट the end Alicent और क्रिस्टन कोल का गपागप देखने को मिलता है। Then episode second की शुरुआत होती है और हमें हर जगह दुख का विलाप देखने को मिलता है, क्योंकि फर्स्ट एपिसोड पर लुसेरिस वलेरियन का विलाप देखने को मिलता है, तो सेकंड एपिसोड पर जो एगोन अपना किंग है उसका जो बच्चा 2 साल का बुरी तरीके से ये ये जो भाड़े के टट्टू थे उन्होंने उसे मार दिया। That's why कि वहाँ पूरा शोक का विलाप देखने को मिलता है किंग्स लैंडिंग पर, और वही चीज़ हमें ड्रैगन स्टोन पर भी देखने को मिलती है, पर उतनी ज़्यादा नहीं। और यहाँ पर डेमन गायब हो जाता है, रेनीरा और उसके बीच में बहस चल जाती है और वो गुस्से में भाग जाता है। Then first time हम सी स्मोक और एडम ऑफ हल का अर्ली मीटअप केमिस्ट्री देखते हैं। बाबा वो आसमान में उड़ रहा होता है और नीचे एडम ऑफ हल देखने को मिलता है। उधर किंग्स लैंडिंग पर ओटो हाई टावर को एगॉन ने हैंड के पद से भी हटा दिया है, सर क्रिस्टन कोल को न्यू हैंड बना देता है और गुस्से में एगॉन सारे रेड कैचर्स को फांसी में टंगा देता है। वो इसलिए क्योंकि जो रेड कैचर्स की मदद से ही शाही महल पे घुसा गया और उनमें से एक रेड कैचर ही उस किलर को अंदर आने देता है और वो वहां पर जाके जो एगॉन के बेटे को मारता है। That's why कि सारे रेड कैचर्स को वो टंगा देते हैं। एंड यहाँ हमें first time Ulf the White की झलक देखने को मिलती है, वो रेड कैचर्स को देखता हुआ। Then उधर ड्रैगन स्टोन पर भाई ट्विन ब्रदर्स अराइक और एरिक, ये दोनों की ब्लडी फाइट देखने को मिलती है, क्योंकि सर क्रिस्टन कोल अराइक जो है उसका अंगरक्षक नहीं बॉडीगार्ड है, वो उसे भेजता है कि तू जा और रेनीरा को मार के आ, क्योंकि उन सबका सोचना ये है कि भाई साहब जो इस बच्चे को मारा गया है उसमें रेनीरा का हाथ है, लेकिन रेनीरा नहीं, वहाँ डेमन का हाथ था और वो चाहते हैं कि उस रेनीरा को ऐसे मार दिया जाए और एरिक और एरिक इन दोनों की शक्ल एक जैसी मिलती है तो तेरे लिए आसान होगा क्योंकि तू एरिक बनकर उसके शाही कक्ष में जा सकता है और उसे ईजिली मार सकता है। That's why कि वो यहाँ जाता है और उन दोनों के बीच ब्लडी फाइट देखने को मिलती है और वो दोनों मारे जाते हैं। उसके बाद फिर एलिसेंट और क्रिस्टन कोल का घपाघप देखने को मिलता है और ये इस सीजन का लास्ट होता है। इस बार पूरे सीजन में टेंशन का फुल माहौल रहा है और सबके पास वॉर सिचुएशंस भी रही है, तो ऐसे में गपागप करना तो शायद नहीं मेकर्स उचित समझ पाए, इसलिए हमें बहुत कुछ देखने को नहीं मिला। बाकी इस चीज़ की वजह से भाई साहब गेम ऑफ थ्रोन्स बहुत हाई चर्चे पर था, क्योंकि ये एक चीज़ थी जो बहुत हेल्प करके गई थी, बहुत बूस्ट करके गई थी गेम ऑफ थ्रोन्स यूनिवर्स को, कि भाई उसमें सब कुछ खोल के दिखाया है, एवरीथिंग जो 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 भी होता है। Then भाई थर्ड एपिसोड की ओर बढ़ते हैं। ट्विंस ब्रदर की श्रद्धांजलि दी जाती है और यहाँ अब वॉर छेड़ने की पूरी तैयारी हो चुकी है, जिसमें सर क्रिस्टन कोल एक आर्मी की टुकड़ी लेकर निकल गया है रूक्स रेस्ट की लड़ाई में। एगॉन फुल अयासियों में डूबा हुआ दिखता है, थोड़ा कुछ पागल सा दिखता है क्योंकि उसका बेटा जो मर चुका है तो थोड़ा सा दिमाग हिल गया है उसका। एंड अगेन हमें अल्फ the white देखने को मिलता है। एगॉन प्रोस्टिट्यूट हाउस में जाकर मजे लेता है, जहां वो एमंड को उसकी फेवरेट प्रोस्टिट्यूट के साथ देख लेता है, उसके पास लेटा हुआ, और जम के उसकी मजाक उड़ाता है और नशे के हालत में, नशे के धुत में अपने अंगरक्षकों के साथ मिलकर उसकी खूब मजाक उड़ाता है, जो एमंड को बिल्कुल भी सही नहीं लगता है या फिर उसे बिल्कुल भी मजा नहीं आया इस चीज़ पे, जिसका बदला वो आगे जाकर लेगा, अभी मैं बताने वाला हूँ। उधर डेमन हैरन हॉल पर कब्जा कर लेता है और उसकी नाइटमेयर अब शुरू होने लग जाती हैं, बुरे बुरे भयानक भयानक सपने आने लग जाते हैं, कुछ भी देख रहा है, कुछ भी मतलब, क्योंकि उसने बहुत से जाने अनजाने में कई बार जानते हुए भी उसने ऐसे सिंस करे हैं, उसने ऐसे अपराध करे हैं, लाइक वो बच्चे को मारना, then और भी बहुत कुछ, भी बहुत कुछ अगर आप सीजन देखोगे। इसी के साथ ब्रैकन्स और ब्लैकवुड की लड़ाई भी देखने को मिलती है, जिसमें बहुत से ब्रैकन्स मारे जाते हैं। ड्रैगन स्टोन पर फुल टेंशन का माहौल दिखता है, जहां रेनीरा बहुत कमजोर महसूस करती है ग्रीन्स के सामने और ड्रैगन्स को वॉर पर उतारने की बातें चल रही हैं, लेकिन रेनीरा यहां पर रिफ्यूज करती है इस सिचुएशन को, क्योंकि इसका अंजाम बहुत बुरा होगा and she knows better of it. और हमें मून डांसर के साथ बेला दिखती है पेट्रोलिंग पर, जो लगभग लगभग सर क्रिस्टन को पेलने ही वाली थी ड्यूरिंग the patrolling, क्योंकि सर क्रिस्टन कोल निकल चुका था और वहां बीच में बेला उसे देख लेती है। एंड लास्ट में रेनीरा किंग्स लैंडिंग जाती है ताकि एलिसेंट से सुलह कर सके, वो भी छुप छुपाते हुए, और इस वॉर को रोका जा सके ताकि इनोसेंट्स की मौत ना हो और उसके बाद ड्रैगन्स ना उतारना पड़े, क्योंकि ड्रैगन्स जब उतरेंगे तो भाई साहब तबाही करेंगे, वो ना अपने देखेंगे ना पराये देखेंगे, उनके हाथ से जो चढ़ेगा वो सबको जला के राख कर देंगे। एपिसोड 4 शुरू होता है बाबा, फुल बवाल हुआ था और ये वो एपिसोड है जिसने हम फैंस लोगों का ख्याल रखा था, हमें बहुत लाड़ दे के गया था, वो वाला नहीं <laughs> लाड़ प्यार वाला। डांस ऑफ the dragon की पहली झलक यहां पर हमें देखने को मिलती है इस एपिसोड में, और बाबा पहला एहसास कराया गया कि ड्रैगन्स वॉर में मजा तो आएगा, लेकिन कोई अपना फेवरेट कैरेक्टर अगर मारा जाएगा तो भाई साहब दुख भी पाएगा। इसमें भी बहुत पॉलिटिक्स चलती है, बहुत पॉलिटिक्स देखने को मिलती है, लेकिन ग्रीन्स की तरफ से यानी एमंड और सर क्रिस्टन कोल की तरफ से बेहतरीन चाल खेली गई ब्लैक्स को फंसाने के लिए, और ब्लैक्स फंसे भी। बैटल ऑफ रूक्रेस्ट लड़ी गई, जिसका अंदाजा लगाया गया था कि ब्लैक्स की तरफ से कोई ना कोई ड्रैगन आएगा और एमंड उसको पेल देगा। Yes, the most experience Meleys और रेनीज ब्लैक्स की तरफ से आते हैं लड़ने के लिए, लेकिन किंग एगॉन भी इस वॉर में पार्टिसिपेट कर लेता है जो प्लान का हिस्सा नहीं था। और मेलीज जो लड़ी है भाई दोनों ड्रैगन से, भाई क्या दमदार लड़ी है वो। सनफायर को अधमरा कर दिया उसने, उसके तुरंत बाद सीधा टैकल किया वेगार से, और क्या शानदार बैटल देखने को मिली है भाई। वेगार को मेलीज ने बुरी तरीके से घायल कर दिया था, लेकिन अफसोस एमंड ने बेहतरीन वॉरशिप स्किल का इस्तेमाल भी किया और मेलीज और रेनीज जैसे हाई एक्सपीरियंस ड्रैगन को दिमाग का इस्तेमाल करके भाई साहब पेल डाला। और सैड मोमेंट फॉर ब्लैक्स, जहां मेरा भी दिल टूटा कि बाबा अब कौन, मतलब without Meleys and Rhaenys blacks की तरफ से अब कौन लड़ेगा भाई, इनकी तो अम्मा खुद जाएगी भाई। बहुत से मोमेंट, बहुत से ख्याल और सवाल आने लग गए कि आखिर अब होने क्या वाला है। बहुत टेंशन बिल्डअप कर दिया। ग्रीन्स की तरफ पूरी बाजी पलट चुकी थी कि भाई अब क्या होगा, मतलब वेगार के सामने कौन टिकेगा भाई, क्योंकि ब्लैक्स के पास अब सिर्फ कितने ड्रैगन थे, साइरेक्स था, मून डांसर था, वर्मैक्स था, बस 3 ड्रैगन, क्योंकि कराक्सिस तो हेरन हॉल पर बैठा पड़ा है तो वो ब्लैक्स की तरफ भी काउंट करा नहीं जा रहा है, और तीनों ड्रैगन बच्चे हैं। साइरेक्स का भी उतना अच्छा साइज नहीं है, हाँ साइरेक्स के पास थोड़ा एक्सपीरियंस है, उसके राइडर का अच्छा खासा समय है, लड़ सकते। लेकिन जब मैलीज और रेनीज जैसे दमदार जो ड्रैगन एंड ड्रैगन राइडर का वैगार ने ये हाल किया, एमंड ने ये हाल किया, तो इनको इधर चुटकी में खींच सकता था, चुटकी में मार सकता था।